हेलो स्टूडेंट्स, ये पार्ट फोर का एलसीएम Hcf का वीडियो है जिसमें हम लोग टाइप टू वाले जितने सारे क्वेश्चन हैं टोटल टेन क्वेश्चंस को कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है कि the least number which when divided by this leaves the remainder two in each case, यानी कि वो लीस्ट नंबर बताइए जो इन सबसे डिवाइड होने के बाद रिमाइंडर जो है टू लीव करता है। तो इसमें क्या करेंगे हम लोग, एलसीएम निकालेंगे किन सबका, four six eight twelve and sixteen का एलसीएम निकाल लेते हैं। Eight twelve sixteen, two times three times four times, फिर यहाँ से टू से गया two, next is three. Okay, therefore required LCM क्या हो जाएगा हम लोग का, four multiply two multiply three multiply two equals to four two ज़ा एट, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर टू ज़ा फोर्टी एट। देयरफॉर हम लोग का जो रिक्वायर्ड नंबर है, देयरफॉर द रिक्वायर्ड नंबर जो आना चाहिए वो क्या होगा, फोर्टी एट में हम लोग जो रिमाइंडर है, जो एलसीएम आ गया है उसमें रिमाइंडर को ऐड कर देते हैं, तो हम लोग का आंसर आ गया टोटली फिफ्टी। तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर टू, ये क्वेश्चन भी करीब करीब वन नंबर की तरह सेम ही है। इसमें भी वही पूछा है कि वो लिस्ट नंबर बताइए जो कि ट्वेल्व, फिफ्टीन, ट्वेंटी और फिफ्टी फोर से डिवाइड हो तो रिमाइंडर जो है फोर रखता है, तो कौन सा नंबर होगा वो। तो सबसे पहले इसका भी एलसीएम निकाल लेते हैं इन सभी नंबर का, फिफ्टीन, ट्वेल्व, ट्वेंटी और फिफ्टी फोर का निकाल लेंगे तो एलसीएम जो हम लोग का फाइव फाइव हंड्रेड फोर्टी आएगा। तो जो रिक्वायर्ड नंबर है वो क्या हो गया, इक्वल्स टू फाइव हंड्रेड फोर्टी में हम लोग रिमाइंडर को ऐड कर देते हैं तो फाइव हंड्रेड फिफ्टी फोर, ये जो है हम लोग का रिमाइंडर है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर कौन सा हो गया, option number four. Question number three है वो ग्रेटेस्ट नंबर जो फाइव डिजिट का नंबर फाइंड आउट करना है जो कि इन सबसे डिवाइड होने के बाद have two as a remainder, remainder जो है टू रहेगा। तो सबसे पहले फाइव डिजिट का ग्रेटेस्ट नंबर लिख लेते हैं। The greatest number of five digits is क्या होगा, फाइव नाइन, पाँच टू नाइन जो है ये हो गया। अब हम लोग ऊपर का जो एलसीएम है उन सबको निकाल लेते हैं, थ्री फाइव एट एंड ट्वेल्व का एलसीएम निकालते हैं, ठीक है। तो निकाल लेते हैं, एलसीएम निकालना तो आता ही है।
थ्री से अगर करें तो थ्री वन ज़ा थ्री एट, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, टू से करते हैं। Next is again we will divide it with the two, तो इतना आ जाएगा, ठीक है। तो फाइनली जो हम लोग का एलसीएम है वो कितना आ गया, two multiply two multiply three multiply five multiply two, okay. तो एलसीएम इस सबको मल्टीप्लाई करने के बाद वन हंड्रेड ट्वेंटी, ओके। अब ये जो वन हंड्रेड ट्वेंटी आया है इससे हम लोग जो है, जो हम लोग का बड़ा वाला नंबर था ये वाला, इसको डिवाइड करेंगे कुछ इस तरह। तो सबसे पहले तो एट टाइम्स में जाएगा nine hundred sixty, three ninety nine, फिर ये थ्री टाइम्स में जाएगा थ्री हंड्रेड सिक्सटी, हम लोग को आ गया इतना। फिर से ये जो है थ्री टाइम्स से ही जाएगा तो थर्टी नाइन हो गया हम लोग का रिमाइंडर, ठीक है। तो अब क्या करते हैं, अब जो हम लोग का फाइव डिजिट्स का नंबर था उससे हम लोग थर्टी नाइन को माइनस कर देते हैं तो मिल जाएगा हम लोग को इतना। अब इसको हम लोग टू मल्टीपल्स में तोड़ेंगे जो कि फैक्टर्स हो, ओके। तो टू मल्टीपल्स में तोड़ने के बाद इसका फैक्टर आ जा रहा है कुछ एट थर्टी थ्री और वन हंड्रेड ट्वेंटी। तो हम लोग का वो सबसे बड़ा ग्रेटेस्ट नंबर पूछ रहा था ना फाइव डिजिट का, वो क्या होगा, तो therefore greatest number is equal to what, nine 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 six zero, और जो रिमाइंडर था यहाँ पे टू, टू को ऐड कर देते हैं तो फाइनल आंसर जो है हम लोग का आ गया कितना, nine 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 six two, okay, this is the correct answer. और ये जो हम लोग फैक्टर यहाँ पे निकाले हैं ये पता लगा निकाले कि जो करेक्ट आंसर है, ठीक है, क्योंकि वन ट्वेंटी आ गया है तो इसका मतलब ये सही है, फैक्टर निकल गया है। तो फाइनली जो हम लोग का करेक्ट आंसर होगा वो है option number four. Question number four, इसमें जो है लीस्ट मल्टीपल ऑफ थर्टीन, मतलब कि थर्टीन का लीस्ट मल्टीपल क्या है जिसको अगर हम लोग four five six seven eight से डिवाइड करते हैं तो रिमाइंडर जो है टू बचता है ईच केस में, ठीक है। तो इसका कैसे करेंगे, सबसे पहले इसका भी एलसीएम निकाल लेते हैं। LCM of four five six seven and eight, तो कैसे निकलेगा एलसीएम, सेम वे है, फटाफट निकालते हैं टू से four, next two, therefore required LCM कितना हो जाएगा, is equals to two into two into two into three into five into seven equals to eight hundred and forty.
लेट रिक्वायर्ड नंबर, यहाँ पे जो है रिक्वायर्ड नंबर को हम लोग को एक बार लेट करना होगा, यानी कि कंसीडर करना होगा कि 840 जो हम लोग का एलसीएम है उसमें अगर प्लस कर दे, प्लस टू, प्लस सॉरी ये प्लस नहीं, ये मल्टीप्लाई है, मल्टीप्लाई किए प्लस टू विच इज़, और ये जो नंबर आएगा हम लोग का ये जो है मल्टीपल होना चाहिए किसका, ऑफ थर्टीन, थर्टीन का ये मल्टीपल होना चाहिए पूरा नंबर। ओके, यहाँ पे हम लोग मल्टीप्लाई किए किए हैं क्योंकि जो के का वैल्यू आ जाएगा ना वही हम लोग का हो जाएगा मल्टीपल ऑफ थर्टीन। ओके, तो लिस्ट वैल्यू सबसे पहले निकालते हैं of k for which 440 plus two is divisible by thirteen is k. जैसे कि हम बोले यहाँ पे फाइनली जो हम लोग का आ जा रहा है थ्री, थ्री जो है फाइनली के का वैल्यू है। ओके, निकल गया। तो देयरफॉर रिक्वायर्ड नंबर क्या हो जाएगा, is equals to eight hundred forty multiply three plus two is equal to two five to zero plus two is equal to two five to two, यानी कि ऑप्शन नंबर थ्री जो है हम लोग का करेक्ट आंसर है। इस फैक्टर में के का वैल्यू जो है थ्री कैसे आया है, तो यहाँ पर के के जगह पर हम लोग को अपने मन से ऐसा वैल्यू बैठाना होगा जो कि थर्टीन का मल्टीपल हो। तो सबसे पहले वन बैठा के देखेंगे नहीं आएगा, टू बैठा के देखेंगे नहीं आएगा, तो थ्री जब बैठाते हैं तब जो है ये थर्टीन का मल्टीपल आ जाता है। यानी कि दिस फैक्टर जब हम लोग इसमें तीन बैठाते हैं जो कि ये है डिविजिबल बाय थर्टीन, ठीक है, और ये लिस्ट नंबर है, इसीलिए जो हम लोग का यहाँ पर के इज इक्वल टू थ्री आया है और आंसर जो है ऑप्शन नंबर थ्री है। क्वेश्चन नंबर फाइव, क्वेश्चन में दिया हुआ है कि ए बी सी स्टार्ट करता है रनिंग यानी कि दौड़ना सेम पॉइंट से, सेम टाइम में और सेम डायरेक्शन में। इस डायरेक्शन जो है सर्कुलर स्टेडियम है, ठीक है। तो ए कंप्लीट से राउंड in 252 seconds, B complete करता है 308 सेकेंड्स में और सी जो है 198 सेकेंड में कंप्लीट करता है। तो एक टाइम ऐसा आएगा जब वो तीनों जो है स्टार्टिंग पॉइंट में फिर से मीट करेंगे, ठीक है। तो ऐसा क्वेश्चन जब भी रहता है सबसे पहले हम लोग एलसीएम निकाल लेते हैं, ठीक है। एलसीएम निकालते चलो, देयरफॉर रिक्वायर्ड जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आया कि कब वो लोग एक साथ मिलेंगे, जैसे कि क्लॉक वाला में क्वेश्चन आता है कि कब तीनों सुइयां जो है एक साथ मिलेंगे, तो सबसे पहले इसका रिक्वायर्ड टाइम निकालने के लिए हम लोगों को क्या करना होगा, एलसीएम निकालना होगा। किसका, 252 जितने सारे राउंड्स हैं जितने जितने सेकंड्स में उन लोगों ने कवर किए हैं, 198 सेकेंड्स। ओके, तो इसका एलसीएम निकालना होगा। यहाँ पे निकालते हैं हम लोग 252, 308 और 198। एलसीएम निकालते हैं आराम से। 54, 99, यहाँ ये गया, फिर 2 से गया, 63, 77, 99, फिर ये 7 से गया 99, नेक्स्ट 9 से Therefore LCM क्या आ जाएगा हम लोगों का, two multiply two multiply seven multiply nine multiply eleven equals to, इन सबको मल्टीप्लाई करते हैं तो two seven seven two seconds. Okay, जो कि इक्वल्स है किसके, forty six minutes twelve seconds के। तो हम लोग का ऑप्शन नंबर फोर जो है वो करेक्ट आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसमें जो हम लोग के फोर डिजिट का लार्जेस्ट नंबर फाइंड आउट करना है, जो कि fifteen, eighteen, twenty one and twenty four से डिवाइड करने के बाद रिमाइंडर जो है इलेवन, फोर्टी, सेवनटीन एंड ट्वेंटी, ये सब जो हम लोग का रिमाइंडर है, ठीक है। तो मतलब इन सबसे डिवाइड करने पर इन सब ऐसा ऐसा रिमाइंडर आएगा। तो लार्जेस्ट नंबर क्या है फोर डिजिट का, तो सबसे पहले तो फैक्टर कर लेते हैं जो जो नंबर है, तो एलसीएम निकालने में जो है ईजी हो जाएगा हम लोगों को। Multiply five multiply two twenty one, three multiply seven twenty four, two का होल क्यूब मल्टीप्लाई थ्री। तो देयरफॉर एलसीएम क्या हो गया हम लोग का, eight multiply nine multiply five multiply seven is equal to two five two zero LCM आ गया। और हम लोग जानते हैं कि largest number of four digits क्या होता है, is equal to four nine, ये तो सबको पता है। अब एज यूजुअल जैसा कि हम पीछे एक तो क्वेश्चन ऐसा डिस्कस किए हैं कि जो एलसीएम आ जाता है उससे हम लोग को जो लार्जेस्ट नंबर है उसको डिवाइड करना होता है। तो टू फाइव टू जीरो से अगर हम लोग इसको डिवाइड करते हैं तो ये थ्री टाइम्स में जाएगा, सेवन फाइव सिक्स जीरो, यहाँ पे हम लोग का आ जाता है remainder two four three nine. Okay, this is the remainder. Therefore required number क्या हो जाएगा, required number as usual is equal to minus two four three nine, ठीक है, और माइनस फोर। क्यों माइनस फोर कर रहे हैं हम लोग यहाँ पे, बता रही हूँ अभी मैं, लेकिन फाइनल आंसर जो है इतना हो गया। हम लोग यहाँ पे माइनस फोर इसीलिए करेंगे क्योंकि इन सब का सभी नंबर का जो डिफरेंस है, ये जो डिविजर है, ठीक, और ये रहा हम लोग का रिमाइंडर, उसका डिफरेंस जो है फोर आ जा रहा है, ठीक है। तो जो डिफरेंस आएगा उसी को हम लोग माइनस कर देते हैं। ओके, ये क्या है, डिविजर है ये वाला फिफ्टीन, और इलेवन क्या है, रिमाइंडर है एज यूजुअल सबका ऊपर वही नीचे भी, तो दोनों को माइनस करता है, डिफरेंस जो है फोर का आता है, इसलिए हम लोग यहाँ पे फोर जो है माइनस कर देते हैं। तो फाइनल आंसर आ गया seven five five six. Question number seven, इन सभी ऑप्शन में से वो लीस्ट परफेक्ट स्क्वायर पता लगाना है जो कि इन सभी से डिवाइजेबल है, सभी से डिविजिबल है। ओके, सबसे पहले क्या करेंगे, एज यूजुअल एलसीएम ले लो। लिस्ट नंबर जब भी बोलता है ना हम लोग एलसीएम का ही दिमाग में आना चाहिए फटाक से, ठीक है। Thirty six and sixty six का, तो एलसीएम क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई इलेवन, ऐसा आ जाएगा कुछ। फिर हम लोग इसको और थोड़ा फैक्टर कर देते हैं, मल्टीप्लाई इलेवन का होल स्क्वायर। नेक्स्ट स्टेप में क्या है, यही जो है हम लोग का रिक्वायर्ड नंबर है, रिक्वायर्ड नंबर जो कि हम लोग को चाहिए। रिक्वायर्ड नंबर में क्या बोल रहा था कि लीस्ट परफेक्ट स्क्वायर होना चाहिए। तो हम लोग देखो पहले तो एलसीएम निकाले हम लोग, उसके बाद इसको परफेक्ट स्क्वायर बना रहे हैं। तो परफेक्ट स्क्वायर बनाने के बाद इसका वैल्यू कुछ ऐसा आता है, is equal to two one three four four four. तो ऑप्शन नंबर थ्री जो हम लोग का करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर एट, वो लिस्ट नंबर कौन सा है जो इन सबसे डिवाइड होने के बाद रिमाइंडर जो है वन टू एंड थ्री आता है। ठीक है, तो सबसे पहले क्या करेंगे, डिफरेंस बना लेते हैं, निकाल लेते हैं। ये ऐसा हम लोग क्वेश्चन पीछे पेज में बनाया है। फोर माइनस वन, डिफरेंस किसका, डिविजर का और रिमाइंडर का। ठीक है, डिविजर का और रिमाइंडर का जो हम लोग डिफरेंस निकालते हैं तो थ्री आ रहा है। उसी तरह फाइव दूसरा वाला करेंगे, इसमें भी थ्री आ रहा है, इसका भी करेंगे तो थ्री आ रहा है। तो देयरफॉर रिक्वायर्ड नंबर क्या हो जाएगा, required number equals to what, LCM जो भी निकले किसका, फोर फाइव सिक्स का जो भी एलसीएम निकलेगा उससे हम लोग थ्री को माइनस कर देंगे। तो फोर फाइव सिक्स का एलसीएम कितना होता है, सिक्सटी होगा, लेकिन निकाल लेते हैं। टू टू ज़ा फोर, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी थ्री ज़ा सिक्सटी, तो sixty minus three equals to fifty seven, यानी कि ऑप्शन नंबर वन जो है करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर नाइन, वो सिक्स डिजिट का वो लिस्ट नंबर बताना है जो कि इन सबसे डिवाइड होने के बाद रिमाइंडर जो है टू आएगा उसमें। ठीक है, the sum of the digits and is, यानी कि इतना करने के बाद लिस्ट नंबर फाइंड आउट करने के बाद सम ऑफ द डिजिट्स भी फाइंड आउट करना है, तो इन सब में से कौन सा होगा, यानी कि डिजिट जो भी है उसको ऐड कर दो। सबसे पहले तो एलसीएम निकालेंगे, LCM of four six ten and fifteen जो कि हम लोग का सिक्सटी होगा। तो therefore least number of six digits क्या होता है, एक ठो नंबर जो सिक्स डिजिट का है लिस्ट नंबर वो होता है इतना, ठीक है, वन फाइव जीरो। देयरफॉर आगे चलते हैं, the least number of six digits which is exactly divisible by sixty, मतलब अब हम लोग को वो लिस्ट नंबर फाइंड आउट करना है सिक्स डिजिट का जो कि एग्जैक्टली डिविजिबल होना चाहिए सिक्सटी से, क्योंकि एलसीएम जो इन सब का सिक्सटी आया था।
ऐसा आ जाएगा हम लोग का, ये एलसीएम है, ओके, और ये रहा हम लोग का 40 से माइनस कर देंगे और इससे फाइनली कैलकुलेट करने पे हम लोग का ये आ जाता है। ओके, नेक्स्ट स्टेप में क्या है, देयरफॉर हम लोग का रिक्वायर्ड नंबर क्या आ गया, रिक्वायर्ड नंबर जो कि एन है, है ना, एन यहाँ पे दिया हुआ है एन, क्या आ जाएगा, two zero plus two equals to one zero zero double two. Okay, therefore क्या बोल रहा था लास्ट में, sum of the digits, sum जो नंबर आया है उसके डिजिट्स का सम करना है। तो one plus zero plus zero plus zero plus two plus two equals to four plus one five, तो आंसर हो जाएगा फाइव। नंबर टेन में वो लिस्ट नंबर फाइंड आउट करना है जिसको अगर हम लोग डबल करते हैं, लिस्ट नंबर को डबल करते हैं तो एग्जैक्टली डिविजिबल हो जाएगा twelve, eighteen, twenty one and thirty से। तो सबसे पहले एलसीएम निकाल लेते हैं, twelve, eighteen, twenty one and thirty का एलसीएम निकलता है ट्वेंटी वन, थर्टी। सबसे पहले इसको टू से डिवाइड करते हैं, नेक्स्ट स्टेप में थ्री से करते हैं, तो फाइनली जो हम लोग का एलसीएम क्या आ जाएगा, is equal to twelve hundred sixty. तो therefore required number twelve hundred sixty divide by two cut जाता है ये sixty. Okay, so the correct answer is option number three. जल्द ही मैं LCM Hcf का पार्ट फाइव भी अपलोड करने वाली हूँ और उसमें जो है बहुत हार्डेस्ट क्वेश्चन रहेंगे टाइप थ्री का। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि ऐसे नए नए videos जो है आप लोग को तुरंत नोटिफिकेशन में मिल जाए। और LCM Hcf के तीनों पार्ट्स को आगे वाला वीडियो को देखने के लिए लिंक में डिस्क्रिप्शन मैंने दे दिया है।